दिवाली एक ऐसा तेवहार है जिसका सभी को पूरे साल बेसबरी से इंतजार रहता है और ये उतसब एक दिन का नहीं बलकि पूरे पांच दिन का उतसब है क्योंकि दिवाली के शुरू होने से पहले और बाद में तेवहारों की लाइन लगी रहती है ऐसे में लोग अपने घरों को फूलो लाइट से खूप सजाते हैं इसके अलावा सुन्दर सुन्दर कपड़े भी खरीते हैं लेकिन इन सब का जेब पर सीधा असर पड़ता है क्योंकि दिवार फुश्यों के साथ थोड़ा सा खर्शा लेकर भी आते हैं अब यहां सवाल है कि हम यह सब ऐसी कौन सी जगा से खरीदे कि जेब पर ज़्यादा आसर भी ना पड़े और सारी शॉपिंग भी हो जाए तो इस खास इनको और खास बनाने के लिए और सस्ती बढ़िया शॉपिंग करने के लिए ऐसी कौन सी जगा है जहां से आप शॉपिंग कर सकते हैं तो आज हम आपको इसी के बारे में बताएंगी लेकिन इससे पहले एक छोटी सी अपी कि अगर आपने हमारे चानल दफ्रीडम न्यूस को अभी दफ कट स्काइब नहीं किया है तो कर ले ताकि आप से कोई ज़रूरी जानकारी ना चुटे है तो चलिए बताते हैं अब आपको कि आप भारत के किन प्रशिद मार्पिट से शॉपिंग कर सकते हैं और जहां से कपडों से लेकर घर सजाने का समान काफी इपायती दामों पर आपको मिल जाएगा दिवाली के तैयारिया लगभाफ जातातर लोगों ने शुरू कर दी हैं और इस शुब अफसर पर लोग अपने घर को बहुत ही सुन्दर चीज़ों से सजाते हैं रोशनी के लिए दिये, मुम्बतिया, रंग दिरंगी, लाइट्स लगाते हैं दिवाली के अफसर पर लोग अपने घरों को सजाने के लिए नए समान खरीते हैं दिवाली के समय बजारों में कापी भीडभार देखने को भी मिलती हैं लोग नए कप्रे, जुएलरी, मिठाईया, घरेलू समान, खान पान की खरीदारी करते हैं तो ऐसे में देश की स्राजधानी सबसे बेस्ट आप्शन है जहां से आपको कई सारी ऐसी चीज़े मिल जाएगी वो भी बहुत ही की फायती दामों पर दिली का सदर बजार थोग के समान के लिए बहुत ही प्रसिद है यहां पर देश के अलग-अलग हिस्सों से हजारों वैपारी और खरीदारी यहां आते हैं दिली के सदर बजार में आपको खिलोनों से लेकर कपड़े, ज्वेलरी और घर की चीज़े कमदाम में और असानी से मिल जाएगी इसके पास ही चानी चौक की भागी रती पैलेस मार्किट भी है यहां पर भी आपको घर को सजाने के लिए जूमर, रंग बिरंगी, लाइट, असानी से और सस्ते दामों में मिल जाएगी इसके अलावा पास ही कपड़ा मार्किट है जो लहेंगे, साडी, सूट और कई तरह के कपड़ों की खरीदारी के लिए बहुत प्रसिज है इसके अलावा आप लाजपत नगर और सरोजी नगर जिसके बहुत सारे आपने शौर्ट्स वीडियो भी देखे होंगे यहाँ पर भी आपको बहुत सस्ते दामों में समान मिल जाएगा तो आप दिल्ली की इन सभी जगाओं से दिवाली की शौपिंग कर सकते हैं अगर आप जैपूर के रहने वाले हैं तो जैपूर का बापू बजार काफ़े फेमस है यह सबसे पुराना और बहतरीम बजारों में से एक है यह बजार राजिस्थानी चीजों के लिए काफ़े प्रसेद है जिसमें हैंडी क्राफ्ट, कपड़ा, पीतल का काम और कीमती पत्थर शामिल है साथ ही आपको यहां से यह सब चीज़े काफ़ी कम दाबों में मिल जाएगी इसके जैपूर में होल सेल के लिए जोहरी मार्केट काफ़े प्रसेद है इसके अलावा पुरोही जी का कटला बजार और श्री जगरनाथ गजग भंडार जैसे मार्केट में जाकर आप दिवाली के लिए शॉपिंग कर सकते हैं मुंबाई वालों के लिए कुलाबा कॉजवे मार्केट अच्छा ओप्शन है यहां आपको अट्रैक्टिव बैग कपडों के अलावा बहुत सारी चीज़े मिल जाएगी वहीं कपड़े खरीदने के लिए आप मुंबाई का मंगलदास और मुलजी चेठा मार्केट भीज जा सकते हैं इसके अलावा जुलरी की खरीदारी आप जवेरी बजार से कर सकते हैं अगर आप हैदराबाद रहते हैं तो हैदराबाद में भी बहुत पेमस मार्केट है जहां पर आप दिवाली के लिए खरीदारी कर सकते हैं यहां का चान मिनार मार्किट है जहां पर आपको डिवाली के लिए रंग रंगी लाइट्स मिल जाएगी इसके लावा एबिट्स मार्किट, इलेक्ट्रोनिक्स ज्वैलरी, कप्ले, फर्जूते और खाने पीने की कई तरह की चीजों के लिए काफी प्रसित है यहां पर घरेली और किराने के समान के लिए बेकम बजार भी काफी पेमस है इसके अलावा शुक्रवार की शाम को लगने वाला जुम्मे राद बजार यहां बहुत लोग रिये है यहां पर मुबाइल, टीवी, स्मार्ट वाच और घर की सज्यावत में उपयोग होने वाले सम कम कीमत पर मिल जाते हैं और वहीं अगर आप नौईडा रहते हैं तो आपने अट्टा मार्केट का नाम सुना होगा यहां का अट्टा मार्केट, जगतपान मार्केट, ग्रेटर नौईडा, इंद्रा मार्केट, ढ्रंपुत मार्केट नौईडा से दिवाली के लिए लेकिन यहां पर एक ज़रूरी अपील आप सभी से, तो आपसे यह अपील की जाती है तब प्रिडर म्यूज की ओर से, कि अगर हो सके तो आप लोकल मार्केट से समान खरीदे, ताकि वो छोटे-छोटे दुकंदार जो सडको पट्रियों पर अपना समान लेकर बैठे रहते और वो भी अपने घर दिवाली या और अन्यत अभार खुशियों से मना सके। आपको यह रिपोर्ट कैसे लेगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए, बाकी सद्रागी और तमाम जानकारी के लिए आप बनेगे तक फिड़नी उसके साथ